How to fix navigation bar Android not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, यदि आपका जो Navigation Bar है एंड्रॉयड पे वो काम नहीं कर रहा है तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। ठीक है, Navigation Bar या तो फिर स्टेटस बार हम इसको कहते हैं, जो कि आपका यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करने के बाद जो है आपको दिखाई देते हैं। तो यदि दोस्तों आपका Navigation Bar यहाँ पर काम नहीं करते तो आपको दोस्तों यदि कोई नोटिफिकेशंस वगैरह भी आ जाते हैं तो अभी दोस्तों आप उनको स्क्रॉल डाउन करके देख नहीं सकते हैं। ठीक है, तो ऐसा प्रॉब्लम हो जाते हैं। तो इसके रिगार्डिंग पर मैं आपको कुछ सॉल्यूशंस दूंगा, उसको फॉलो कर लीजिएगा तो आपका प्रॉब्लम जरूर फिक्स हो जाएगा। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाके चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ दोस्तों bell icon को भी क्लिक जरूर कर दीजिएगा। यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को और फिक्स करते हैं प्रॉब्लम को। सबसे पहले तो दोस्तों हमें यहाँ पर क्या करना है, यदि दोस्तों Navigation Bar यहाँ पर काम नहीं करते हैं तो हमें दोस्तों यहाँ पर ये चेक करना है कि हमारा जो मोबाइल है उसमें स्टोरेज वगैरह कैसा चल रहा है। ठीक है, हमारा जो रैम है कैसा रनिंग हो रहा है और हमारे पास एप्लीकेशंस कौन सा कौन सा है, क्योंकि दोस्तों कोई एप्लीकेशंस आपके फ्यूचर को यहाँ पर बंद करके रख देते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले तो दोस्तों आप जाइए अपने मोबाइल के सेटिंग पर और उसके बाद अबाउट फ़ोन पर जाके अपना स्टोरेज का जो कैश है उसको क्लियर कर दीजिए। ठीक है, यहाँ पर आपको मिल जाएगा कैश डेटा। तो कैश डेटा को यहाँ पर क्लियर करें। कैश डेटा क्लियर करने के बाद दोस्तों आप चेक कीजिएगा एक बार। ठीक है, आपके मोबाइल पे एप्लीकेशंस कौन सा कौन सा इंस्टॉल किया हुआ है। तो यहाँ पर दोस्तों यदि आपके पास कोई भी बैड एप्लीकेशंस इंस्टॉल किया हुआ है तो उनको अनइंस्टॉल करें, क्योंकि दोस्तों वो आपके ये फीचर को बंद करवा सकते हैं। ठीक है, बैड एप्लीकेशंस दोस्तों यदि आपने इंस्टॉल कर रखा है तो उनको अनइंस्टॉल करें। उसके बाद दोस्तों मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट करके एक बार ट्राई कीजिए अपने Navigation Bar को खींचने का, उससे प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। यदि उससे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो अच्छी बात है, यदि उससे भी आपका प्रॉब्लम जो है यहाँ पर सॉल्व नहीं हो पा रहे तब आपको क्या करना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको ज़्यादा घुमा फिरा के सॉल्यूशन नहीं दूंगा, मैं आपको डायरेक्टली सॉल्यूशन बता दूंगा। तो आप दोस्तों यहाँ पर अबाउट फ़ोन पर जाके सॉफ्टवेयर को अपडेट करें। सॉफ्टवेयर अपडेट करने से दोस्तों आपका ये जो प्रॉब्लम है वो डेफिनेटली यहाँ पर फिक्स हो जाएगा। ठीक है, और आपको कोई दिक्कत बिल्कुल भी नहीं होगा। तो बस दोस्तों आपको ये प्रोसेस यहाँ पर फॉलो करना है। उसके बाद दोस्तों देखिएगा कैसे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आप यहाँ पर मोबाइल को फैक्ट्री रीसेट भी कर सकते हैं। ठीक है, बैकअप एंड रीसेट पर जाके आप फैक्ट्री रीसेट भी कर सकते हैं। ये भी दोस्तों एक फीचर है इसको फिक्स करने का, तो आप इसको भी यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। तो बस दोस्तों यही सब सॉल्यूशन आपको मिलेगा इसको फिक्स करने के लिए। और दोस्तों मेक श्योर कि आपका जो मोबाइल है उसमें ताज का प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। यदि आपके जो Navigation Bar है ठीक उसके सामने में टच काम नहीं करते, ऐसा कोई भी प्रॉब्लम है तो फिर दोस्तों आपको प्रॉब्लम हो जाएगा, ठीक है। तो आप दोस्तों यहाँ पर श्योर होइए कि आपका जो ताज है उसमें प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होना चाहिए। यदि ताज में प्रॉब्लम रहेगा आपका Navigation Bar खींचने से भी नहीं आएगा। तो एक ही जगह से आप खी-, मत खींचेगा, तो सारे जगह पर आप ट्राई करके देख सकते हैं, या फिर आपका ताज टेस्ट आप कर सकते हैं। तो बस आपको यही सारे सॉल्यूशन फॉलो करना है, Navigation Bar का जो प्रॉब्लम है यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.